हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे। तो आज की खबर जान के सुन के आप सभी को पूरी तरह से और ज़्यादा कन्फ्यूजन हो गया होगा, ठीक है, क्योंकि आए दिन बिहार में चमत्कार होते रहता है। इसीलिए इसका पिछला वीडियो जो था मैंने उसमें बजाबते थंबनेल भी लगाया था कि ये बिहार है भैया, यहाँ कब क्या हो जाए कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। और मैं शुरू से ही, जब से डेट बढ़ने की बात शुरू हुई थी दस तारीख से कि डेट दस तारीख का डेट बढ़ के बीस को जाएगा, तब से मैं आप सभी को बोलते आ रहा हूं कि आप अपनी पढ़ाई नहीं बंद कीजिए, कब क्या डिसीजन आ जाएगा, क्योंकि ये विभाग पूरी तरह से सरकार के कब्जे में है। कब्जे का मतलब क्या है, अगर वो रात को फ़ोन करके बोलेगा कि, कि तुम कल नोटिस जारी करो और चार दिन में एग्ज़ाम ले लो, तो चार दिन में एग्ज़ाम ले लेगा, गारंटेड चार दिन में एग्ज़ाम ले लेगा। अगर वो सरकार उसको दबाव डाल दे आयोग पर कि चार दिन में एग्ज़ाम लो तो ले लेगा। यहाँ पर आयोग को सीधा सीधा मैं बोलूँ तो आयोग को ना पूरी तरह से कंट्रोल में है, सरकार जिस तरह कहेगी। और वर्तमान समय में आप जानते हैं कि सरकार जो है चाहती है कि एग्ज़ाम इतने तेज़ी से लाया जाए और तीन चार एग्ज़ाम ला दिया जाए, मतलब कि बीपीएससी जो टी आर ई थ्री से लेकर T R E four, T R E five, दो तीन लाया जाए लगातार, ताकि जो क्रेडिट मिला हुआ दूसरे किसी को वो क्रेडिट वापस लिया जाए। ये सारी चीज़ राजनीति की बात है, उसको अलग। अब इससे क्या हो रहा है ना, आप सभी को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। कैसे नुकसान हो रहा है? कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। यूट्यूब पर वीडियो जो आते रहते हैं, न्यूज़ जो आते रहते हैं कि एग्ज़ाम इस दिन होगा, उस दिन होगा, इस तारीख को होगा, दस को होगा, बीस को होगा। बहुत सारे लोग जो है वो बाहर से मेरे पास बहुत सारे लोग मैसेज करते हैं, क्योंकि वो अदर स्टेट से हैं, उनका टिकट बनवाने में सबसे बड़ी परेशानी है कि टिकट बनवाने के लिए बहुत सारे लोगों को आ, कहीं और से कहीं और पहुंच चुके हैं एग्ज़ाम के सिलसिले से लेकर कि एग्ज़ाम को जो दस दिन में एग्ज़ाम होंगे कि बीस दिन में होंगे। तो बहुत सारे लोगों की प्लानिंग है, जो बिहार के हैं, जो नज़दीक में हैं, उनको एक हफ्ता पहले भी पता चलेगा तो चीज़ें वो अपना एडजस्ट कर लेंगे, आने जाने की बात कर रहा हूँ वो। लेकिन आप चाहे कहीं भी हो, क्योंकि परेशानी तो होगी, जाहिर सी बात है, इस आयोग ने शुरू से ही परेशान करके रखा हुआ हर किसी को, ठीक है, तो परेशानी तो होगी। अब इस परेशानी को आप एक तरह से इग्नोर करके चलिए, वो बहुत बड़ी परेशानी नहीं है। मेन समस्या है कि अगर इस वजह से आप अगर रुकते हैं न्यूज़ की वजह से, मैं डे वन से आपसे बोलते आ रहा हूँ कि जो दस तारीख वाला जो डेट, दस से बारह वाला जो डेट था वो बढ़ के बीस की बात हो रही थी, तब भी मैं बोला था, उसके चार पाँच दिन में बाद वीडियो लाया था, मैं बताया था कि डेट बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी इसकी कोई आशंका नहीं है, आप इसकी चिंता में ना रहें कि डेट बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है, अपनी तैयारी पूरी रखें। अब बीच में न्यूज़ आ गया कि भाई सब स्टे लगा, तो फिर से डाउन हो गया दो दिन तक, दो दिन तक। फिर मैंने कल भी वीडियो परसों लाया था, उसमें भी मैंने बोला था कि अपनी जो तैयारी जो है तैयार रखें, एग्ज़ाम जो है बहुत डिले कभी भी नहीं होगा, इस जून के लास्ट तक उम्मीद हो जाएगा या जुलाई के फर्स्ट वीक तक हो जाएगा, मैं कल परसों ही बोला था। और आज देखिए न्यू आपके नोटिस आ गया, उस नोटिस में अभी भी एग्ज़ाम स्पष्ट नहीं बताया गया कि किस डेट तक होगा, लेकिन इतना कह दिया गया एग्ज़ाम जल्द ही होगा।
शिक्षा विभाग पूरी तरह से कह दिया है, जो उनकी मीटिंग हुई थी उस मीटिंग में उन्होंने कह दिया कि एग्ज़ाम जो है वो जल्द ही होगा, ठीक है। एग्ज़ाम जो है उम्मीद है कि जून में ही हो जाए, जून के लास्ट तक हो जाए, या बहुत ज़्यादा चांस है कि बीस तक भी हो जाए, बीस की जो एग्ज़ाम, क्योंकि अब तो इतना तो श्योर है कि दस को नहीं होगा, क्योंकि एटलीस्ट दस दिन पहले तो बताना ही पड़ेगा उसको कि हाँ एग्ज़ाम होगा, ठीक है। दस दिन पहले तो इतना श्योर है कि दस दिन पहले बता देगा। अब दस दिन पहले बताएगा तो वो टिकट लेने का, चाहे आने जाने का, वो सब मामला छोड़ दीजिए, मुश्किल होगी, कभी कभार चीज़ें बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है तो उसको एडजस्ट करना पड़ता है, ठीक है, है ना। मेन प्रॉब्लम है क्या ना कि लड़कियों के लिए प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। मेरे पास जो मैसेज आते हैं, है ना, उनके लिए बहुत समस्या रहता है कि उनको उनको आना जाना, ट्रैवलिंग करना, चीज़ें बहुत ज़्यादा सोचना पड़ता है। लड़कों को जैसे है, हम लोग भी एग्ज़ाम के लिए जाते थे लोग, तो हम लोग क्या है कि कभी भी हम लोग को तो पाँच दिन पहले पता चलेगा तो कहीं पहुँच जाएगा आदमी, ठीक है। तो मेन दिक्कत होता है कि और जिनकी जो है फैमिली है, जो पारिवारिक रूप से जुड़ी हुई हैं, उनके लिए और समस्या बढ़ जाता है, क्योंकि हर चीज़ मैनेज करना पड़ता है, है ना, आसान नहीं होता है भाई साहब, है ना। हम लोग लड़कों से लड़कियों को कंपेयर किया जाए तो लाइफ थोड़ी सी टफ हो जाती है ये सब चीज़ों के मामले में। सब चीज़ अरेंज करके घर की बात सुनना, हर किसी की बात सुनना, उसके बावजूद भी चीज़ें समझना है तो थोड़ा मुश्किल होता है। फिर भी मैं अभी भी बोलूँगा आप सभी को, इतना आप झेलते हैं, इतना इतना सुनते हैं, हर कोई लड़का हो या लड़की हो, कोई भी हो, है ना। अब बार बार मैं बोलते आ रहा हूँ, शुरू से ही बोलते आ रहा हूँ कि आप अपने तैयारी में कतई जो है कमी नहीं कीजिएगा। चीज़ें डेट बढ़े ना बढ़े उसको आप पॉजिटिव वे में लीजिए, उसको नेगेटिव वे में मत लीजिए। अगर बाई the way दस दिन पाँच दिन डेट बढ़ जाती है, दस को भी मैंने बोला था कि डेट अगर बढ़ जाती है तो उस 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 दस दिन में आप सभी क्या कीजिए, इतनी ज़बरदस्त तरीके से तैयारी कीजिए कि चीज़ें क्या हो कि आपको बेहतर तरीके से फिर दोबारा रिवीजन हो जाए। आप जो है अपनी रिवीजन को तगड़ा कीजिए, आप अपनी उस दस दिन में कमी को पहचानिए और उसको दूर करने की कोशिश कीजिए, लगातार आप उस पर भिड़ जाइए, ठीक है। जितना दिन समय मिलेगा, चाहे एक दिन मिले तो एक दिन को समझिए कि एक दिन भी मिल रहा है तो समझिए उसको चौबीस घंटे मिला है, है ना। अगर एक हफ्ते मिल जा रहा है तो समझिए कि बहुत टाइम मिल गया चीज़ों को फिर दोबारा रिवीजन करने के लिए तगड़ा रिवीजन कीजिए। एग्ज़ाम का जब तक नोटिस ना आ जाए तब तक आपको तो बैठना तो है नहीं। एग्ज़ाम की नोटिस आ जाए तब उसके बाद आपको क्या करना है कि भैया आराम से शांतिपूर्वक दस दिन मिलेगा, सात दिन मिलेगा, आठ दिन मिलेगा, जितना दिन रहेगा कि अब भाई एग्ज़ाम कन्फर्म इस डेट को होने वाला है, उस उस समय तक उस टाइम में क्या कीजिएगा, शांति मन से दिमाग एकदम शांत कीजिएगा। अब कर लीजिए कि भैया हाँ अब फिक्स हो गया कि एग्ज़ाम होगा। आगे समय में कैंसिल हो क्या हो, इसको बहुत लोगों को टेंशन रहता है कि भाई पता नहीं कि फिर आगे जाके क्या होगा नहीं, वो सब नहीं सोचना चाहिए कि कब क्या होगा, क्योंकि देखिए होने के लिए कुछ भी हो सकता है, नहीं होने के लिए कुछ भी नहीं होगा, उस, उतना चक्कर में नहीं रहिए। आप सभी को अपनी एग्ज़ाम की तैयारी भरपूर रखिए। शुरू से मैं बताते आ रहा हूँ कि बिहार है, आप इसको घबराइए नहीं कि भाई एग्ज़ाम कब होगा नहीं होगा, उसको एकदम चिंता ही छोड़ दीजिए। अपनी तैयारी एकदम ज़बरदस्त रखिए।
हमने बहुत सारी चीज़ों को आप लोगों को पढ़ाया हुआ है, आप सभी चाहें तो उसको कंटिन्यू रिवीजन करते रहें। अब जो है एग्ज़ाम जो है जून के ही महीने में अगर हो सकता है, है ना, शुरू से ही बोलते आ रहा हूँ कि होगा ही, ठीक है, है ना, जब भी होगा इसी महीने में होगा या जुलाई के फर्स्ट में होगा, ये शुरू से बताते आ रहा हूँ। डेट बढ़ता है तो मैं कभी भी नहीं बोलता हूँ कि आराम हो जाइए, डेट बढ़ेगा, डेट बढ़ेगा, बीस हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। वो डेट बढ़ेगा तो आप उसको बोनस में रखिए ना जी कि हाँ भाई डेट बढ़ गया, मेरे लिए दस दिन मिल गया और मज़ा आ गया, दस दिन में और तगड़ा रिवीजन कर लेता हूँ। जो चीज़ें मुझे लग रही थी कि काश दो दिन और मिलता कि उसको और भयानक रिवीजन कर लेता, कर लीजिए उसको, समय मिल गया। तो ये सोच के चलिएगा कि एग्ज़ाम एक महीने बाद होगा तो वो तो गलत बात है। आप दस दिन टारगेट रखिए कि दस दिन बाद एग्ज़ाम होने वाली है, फिर अगला मालूम चलेगा दस दिन बाद कि नहीं अभी दस दिन और आगे है, फिर दोबारा रिवीजन कीजिए, फिर उसका आगे मालूम चला कि फिर दस दिन बाद, कोई दिक्कत नहीं। समस्या जो आने जाने या और चीज़ें से पढ़ाई के अलावा जो समस्या हो रही है उसको थोड़ी सी इग्नोर कीजिए, थोड़ा सा उसको छोड़ के चलिए। अब लास्ट समय पहुंच चुका है, है ना, इस समय तक उस चीज़ों को इग्नोर कीजिए, क्योंकि इतना दिन से सुनते हैं ताना, है ना, अब उसको बर्दाश्त कीजिए, क्योंकि अभी जो है लास्ट महीने बर्दाश्त कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। वो रिजल्ट आपको बताएगा कि, है ना, सारे चीज़ों का एक ही जवाब होता है रिजल्ट, ठीक है। वो समय आपका बता देगा, जितना भी सुनिएगा, जितना भी बर्दाश्त कीजिएगा, सबका जवाब आप एक बार में दे दीजिएगा। जब एग्जाम के बाद अपना आराम से इत्मीनान से निकलिएगा तो उसको छोड़ दीजिए। अभी हम लोग जो क्या क्या करना है, ये सारी चीज़ें खबर जान चुके हैं, ज़्यादा इसमें बात करने की जरूरत नहीं है। कन्फ्यूजन आपको भारी जो हो रहा है उस कन्फ्यूजन को दूर कीजिए, आप अपनी तैयारी में लगिए, क्या हो नहीं हो छोड़ दीजिए, एकदम भूल जाइए, बस देख लीजिएगा खबर, हाँ खबर ये आया, क्योंकि खबर जानना जरूरी है। कभी कभार कोई चीज़ें नए नए आती रहती है कि ये चीज़ चेंज होने वाला है, वो चीज़ चेंज होने वाला है, तो खबर सुनिए, देखिए, और दस मिनट पंद्रह मिनट का जो भी वीडियो मिले खबर का सुनिए, उसको साइड में हटाइए, फिर अपने काम में लग जाइए, अपना पढ़ाई। एकदम डीमोटिवेट नहीं होना है। शुरू से मैं बोलते आ रहा हूँ कि नहीं होइए, आप कंटिन्यू चालू रखिए। कोई कुछ भी बोले कि डेट बढ़ जाएगा, एक महीने बाद होगा, दो महीने बाद होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अपनी तैयारी दस से पंद्रह दिन का ही रखिए, फिर डेट बढ़ेगा, फिर आगे बढ़िएगा, उसी तरह कंटिन्यू करते रहिएगा। वो तैयारी को नहीं रोकना है पहली बात, ठीक है। ये कोर्ट और आयोग के चक्कर में बहुत आप लोग पिस जाइएगा उस चक्कर में, है ना, कभी ये कुछ बोलेगा, कभी वो कुछ बोलेगा, उस चक्कर में आप लोग पिस जाइएगा। उससे अच्छा है कि शांति मन से अपनी जो काम करते रहिए। हम लोग जो है, जैसा कि मैंने मैथ वाला जो वीडियो बनाया था और सुबह में मैंने आप सभी को वो एक जनगणना वाला वीडियो बनाया हूँ, जिसमें भारत की जनगणना बताया हूँ। बिहार की जनगणना भी जस्ट आएगा और वो कल या आप लोग को या आज रात में या कल सुबह में मॉर्निंग में कोशिश करूँगा उसको भारत और बिहार का एक ही साथ कंपेयर करके एक वीडियो बनाऊंगा, जिसमें कंबाइंड रूप से जनगणना को बताया जाएगा। अब जो है चीज़ों को जो है दोबारा जो है एक मैराथन टाइप का पूरे क्लास को लॉन्ग लेके आया जाएगा। जैसे सिक्स क्लास मैं सोच रहा हूँ कि एक ही साथ पूरा कंप्लीट कर दूँ। जैसे इस समय मुझे वीडियो बनाना था, मैं सुबह में ही बोल चुका था कि इस समय दो, ये दो चैप्टर में इतिहास को पढ़ाने लगा था, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि एक ही बार में सिक्स कंप्लीट किया जाए, सेवन एक ही बार में कंप्लीट किया जाए, हिस्ट्री का हो, ज्योग्राफी को, फिर दोबारा पुनः जो चीज़ें मैं पढ़ा चुका हूँ उसको पुनः मैं चाहता हूँ कि दोबारा आप सभी को एक मैराथन क्लास के जरिए और एक क्वेश्चन टाइप का एक तरह से, जैसे कि वो चैप्टर पढ़ाऊंगा और उससे मैं आप सभी को बताऊंगा कि किस तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जामों में, उस पर डिस्कशन किया जाएगा और उस तरह से आपको चीज़ें समझ आएगी और पहले से बेहतर तरीक़ा से और न्यू तरीके से उसको पढ़ा जाए। और साथ ही साथ है ना, जैसे कि मैं चाह रहा हूँ कि मैराथन क्लास किया जाए और मैराथन क्लास के बाद क्या किया जाए, उसका एमसीक्यू लाया जाए चैप्टर वाइज। जैसे सिक्स क्लास का जो है, सिक्स क्लास का मैं अगर इतिहास एक दिन में कंप्लीट कर लेता हूँ, अगर मॉर्निंग में कंप्लीट करता हूँ तो उसी दिन नाइट में क्या किया जाए, उसका एमसीक्यू लगा लिया जाए या एक घंटे बाद लगा लिया जाए। जैसा आप सभी का सुझाव होगा आप अपना सुझाव दे सकते हैं। मैं लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस बार जो है दोनों साथ में चला जाए, यानी कि थ्योरी क्लास पूरी कंप्लीट किया जाए और उसके बाद जस्ट जो है हम लोग उसके बाद एमसीक्यू भी कंप्लीट कर लिया जाए। इससे क्या होगा कि दोनों चीज़ें एक साथ कंप्लीट होती रहेगी, थ्योरी भी और ये एमसीक्यू भी। तो उस समय आप लोग को मूल्यांकन करने में आ, समझ आ पाएगा कि, कि कितना सही हो रहा है कितना गलत होगा, चीज़ें आपको स्पष्ट हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरह से किया जाए और आठ दस दिनों में दोबारा जो है हम लोग को मैक्सिमम दस दिन का हम लोग टारगेट लेकर चला जाए और दस दिनों के अंदर में सारे सब्जेक्ट को पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया जाए। फिर मैं दोबारा बोलूँगा कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस, उसके बाद करंट अफेयर, मैथ और ये आपका जो फिर से दोबारा आठ नंबर में जो हिस्ट्री ज्योग्राफी आ जाएगा, ये सारी चीज़ें। पॉलिटी भी मैं ऐड करने की कोशिश करूंगा, पॉलिटी भी आप लोग का आ रहा है, है ना, जैसे कि मैं कल बोला था कि पॉलिटी भी मैं शुरू करने वाला हूँ, उसको भी कर दूंगा। लेकिन विशेष जो चीज़ें जो मेरे पास है, जो चीज़ें मैं पहले से पढ़ाते आ रहा हूँ, इसको मैं फिर दोबारा से मैं चालू करूँगा और इसको ज़बरदस्त तरीके से इस बार फिर दोबारा रिवीजन कराऊंगा। जब तक एग्ज़ाम ना हो जाए तब तक इसको रिवीजन इतना बार करा देना है, इतनी बार समझा देना है कि चीज़ें आपके दिमाग में एकदम छप जानी चाहिए। एग्ज़ाम में जाते क्वेश्चन को देखते ही ये समझ आनी चाहिए कि हमने इसको कहीं ना कहीं पढ़ा हुआ है। और हम कहाँ से पढ़ाते हैं, जो नए बच्चे हैं फिर दोबारा सुनेंगे कि एस सी ई आर टी और एन सी ई आर टी, इसके अलावा जो है दूसरे चीज़ों पर भरोसा अभी भी ना कीजिए। आपको अपने ही नोट्स पर, आपको अपने ही किताबों पर भरोसा करना। कौन सी किताबों पर? बिहार बोर्ड के और एन सी ई आर टी के, इन दो किताबों को छोड़कर दूसरे किसी भी किताब को पढ़ते होंगे तो आपकी मर्जी है, लेकिन एस सी ई आर टी और एन सी ई आर टी इस दोनों किताबों को कतई नहीं छोड़ना है। ठीक है, तो S C E R T continue पढ़ते रहे। अभी भी मैं बहुत सारे जो बात करते हैं, मेरे पास कॉल करते हैं, तो वो एन सी बिहार बोर्ड की किताबों को छोड़ के चल रहे हैं। वो कह रहे हैं कि भाई मेरे पास समय नहीं है, है ना, कि सर मेरे पास अभी उतना समय नहीं है, नहीं हो पाएगा सर, मैं एन सी ई आर टी को ही देख रहा हूँ या नोट्स मेरे पास है उसको देख रहा हूँ या किसी और इंस्टीट्यूट का नोट्स वगैरह है वो सब चीज़ों को देख रहा हूँ। ठीक है, तो इससे मैं इससे ज़्यादा बार तो बोल ही नहीं सकता हूँ। हमको लग रहा है अमूमन सौ बार से ज़्यादा बोल चुका हूँ, सौ वीडियो में, हर वीडियो में बोलता हूँ कि बिहार बोर्ड की किताब नहीं छोड़ना है। फिर भी अगर आप छोड़ रहे हैं तो आपकी चॉइस है, आप समझते हैं। मेरी समझ के हिसाब से बिहार बोर्ड की किताब नहीं छोड़ना है, एन सी ई आर टी किताब नहीं छोड़ना है। उस किताब को जो भी सीरियस वे में है कि भाई हमें एग्ज़ाम किसी तरह निकाल लेना है, अभी भी समय है, दस दिन बीस दिन बाद ही एग्ज़ाम होगा, है ना, अभी भी समय है, आप क्या कीजिए, अभी भी अपने सब्जेक्ट का जो मेन सब्जेक्ट है जो चालीस चालीस नंबर का होगा उसके लिए कम से कम आप अपने अकॉर्डिंग टू एग्ज़ाम के लिए अपना पढ़ना शुरू कर दीजिए। वन टू फाइव के लिए क्या पढ़ना है, तो वन टू फाइव के लिए सिक्स टू लेकर टेन तक किताबों का पढ़ना है, ठीक है। अरे जो जो सब्जेक्ट का क्वेश्चन पूछता है उसका, जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस या करंट अफेयर, ये सारी किताबों को करंट अफेयर का आपको छः से सात महीने का मैक्सिमम जो है आपको नौ महीने तक का पढ़ना है, पूरे साल भर तक का नहीं, छः महीने पर ज़्यादा फोकस करना है। सिक्स टू एट के लिए आपको अगर हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, तो हिस्ट्री ज्योग्राफी अगर पढ़ना है तो एट नाइन टेंथ तीन क्लास का पढ़ लीजिए, हिस्ट्री का भी ज्योग्राफी के लिए काफ़ी हो जाएगा। नाइन टेंथ वाले अगर हैं तो आप six seven eight nine tenth इतिहास का, यानी इतिहास अगर पढ़िएगा तो छठा क्लास का भी चाहिए, सातवां का भी चाहिए, आठवें के, नौवें का, दसवें का, और ये दोनों जो किताब मैं बोल रहा हूँ एस सी आर टी और एन सी आर टी उसकी बात कर रहा हूँ। और अगर ज्योग्राफी लिए हैं, ज्योग्राफी भी साथ में लिए हैं, तो ज्योग्राफी के लिए सिर्फ eight nine tenth six seven पढ़ने की ज़रूरत नहीं है नाइन टेंथ वाले को और सिक्स टू एट वाले को, ठीक है, उनको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। वही सेम एलेवन ट्वेल्थ वाले को, एलेवन ट्वेल्थ वाले अगर हैं उनके लिए जो है हिस्ट्री जो होता है वो हिस्ट्री सब आ जाता है, उसमें आपका सिक्स टू टेन आ जाएगा, एलेवन ट्वेल्थ भी चला जाता है थोड़ा बहुत, ज्योग्राफी जो है एट नाइन टेंथ और एलेवन ट्वेल्थ तक पहुंच जाता है, ठीक है। उन सभी किताबों को बिहार बोर्ड और एस सी आर टी किताबों से आप कंटिन्यू पढ़ते रहे। पॉलिटिकल साइंस वाले हैं तो सिक्स टू टेन जरूर पढ़े। सिक्स टू टेन क्या बिहार बोर्ड की किताब और एन सी आर टी का दोनों पढ़े, पढ़े होंगे तो रिवीजन करें, रिवीजन आप कर चुके हैं दोबारा रिवीजन करें, दोबारा कर चुके हैं तीन बार करें, तीन बार कर चुके हैं चार बार करें। अरे भाई दस बार रिवीजन कीजिए ना, क्या दिक्कत है आपको, उससे क्या मसला है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, समय है, करते रहिए, करते रहिए, रिवीजन करते रहिए, उससे क्या आपको समस्या हो रही है कि कितना बार पढ़ूँ, पढ़िए, एक बार भूल जा रहे हैं दोबारा पढ़िए, तीन बार भूल जा रहे हैं उसको फिर पढ़िए, बार बार पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, सिंपली एक ना एक दिन वो पूरी तरह से दिमाग में छप ही जाएगा, याद हो ही जाएगा, है ना। सिंपली नया कहीं जगह जाते होंगे तो नया जगह पहली बार देखते होंगे तो अमूमन चीज़ें आपको उतना याद नहीं रहता होगा, है ना। फिर दोबारा आते होंगे तो बहुत सारी चीज़ें जान जाते होंगे, दोबारा आते होंगे और जानते होंगे। उसी तरह बार बार जब उस जगह पर एक ही जगह पर जाते होंगे तो एक ही जगह का गली गली आप जान जाते होंगे। सेम वही चीज़ है, किताब को जब बार बार पढ़िएगा, एक बार पढ़िएगा तो चीज़ें मोटा मोटी समझ आएगी, दोबारा पढ़िएगा और बेहतर होगा, बार बार पढ़िएगा तो उसमें से इतना जान जाइएगा आप कि उसको लाइन बाय लाइन पकड़ लीजिए कि इसके बाद क्या है, इसके बाद क्या है, उस वो एग्जाम में आपको फ़ायदा दिखेगा, आपको समझ आएगा। एस सी आर टी और एन सी आर टी है ना, इसको खूब पढ़ना है, सारे विषय के लिए बता दिया। इकोनॉमिक्स का भी आपको, इकोनॉमिक्स तो नाइन टेंथ से शुरू होता है, तो नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ यहाँ तक आपको इकोनॉमिक्स जरूरी है, चाहे किसी भी क्लास का हो, सिक्स टू एट हो, नाइन टेंथ हो, इलेवन ट्वेल्थ हो, है ना, ये चारों क्लास का इकोनॉमिक्स पढ़ना जरूरी है, ठीक है।
तो सारे सब्जेक्ट को मैं बता दिया अमूमन आप सभी को। मैथ के लिए क्या करना है, मैथ को सिक्स सेवन एट ये तीन क्लास का मैक्सिमम ध्यान देना। एक दो क्वेश्चन जो है वो टेंथ क्लास से आ रहा है तो उसको इग्नोर करके चलिएगा, प्रैक्टिस सेट में लेके आऊँगा, उससे आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। तो आप सभी समझ चुके होंगे कि one two five six two eight nine tenth के लिए क्या क्या पढ़ना है। अभी भी किसी तरह का डाउट होगा तो एनी टाइम एनी हाँ, कभी भी किसी भी समय और किसी भी तरह से मैसेज अगर करना चाहते हो तो मैसेज कर सकते हैं हमारे नंबर पर या कॉल करके बात कर सकते हैं। कोई भी समस्या हो कोशिश करूंगा समस्याओं को समाधान निकालने का, ठीक है। तो यहीं पे वीडियो को एंड करते हैं और पढ़ाई अपनी चालू रखें। कल जो है मैराथन क्लास हम लाएंगे छठे क्लास का और सातवें क्लास का। कोशिश करूंगा कि छठा सातवां दोनों आए, सुबह और शाम में दोनों <clears throat> सॉरी है ना, तो वो मॉर्निंग में और इवनिंग में आठ बजे मैं आप लोगों को टाइमिंग दिया हूँ, सुबह आठ बजे और शाम में आठ बजे दोनों समय आएंगे। बीच में कुछ चीज़ें आती रहेगी टॉपिक वाइज, है ना, टॉपिक वाइज कुछ कुछ जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा वो बीच बीच में आते रहेंगे, लेकिन दोनों ये आठ बजे सुबह और आठ बजे शाम में विशेष आपके लिए आएगा मैराथन क्लास, उसको देखना ना भूलिएगा। वो चीज़ें अगर देखते रहेंगे तो उम्मीद है कि मैं, आप पढ़ रहे ना पढ़ रहे, लेकिन मैं तो आपको पढ़ा दूंगा। मेरी वीडियो देखते रहिएगा तो इतनी गारंटी है, आप ना भी पढ़िएगा ना तो मैं आपको दो तीन बार तो रिवीजन करा ही दूंगा ये सारी किताब को, है ना, सारी किताब को दो तीन बार रिवीजन करा दूंगा, चाहे छठा सातवां आठवां नौवां दसवां, ये टेंथ क्लास तक की किताब को मैं दो से तीन बार रिवीजन करा दूंगा आपके एग्जाम आने से पहले। एग्जाम अगर अभी भी बोल देना कि दस दिन बाद एग्जाम लेगा, फिर भी मैं आपको तीन बार रिवीजन करा दूंगा। इस, इस, इसका मैं वादा कर रहा हूँ आप सभी से कि अगर आज भी बोल दे कि नोटिस अगर कल भी दे दे कि दस दिन बाद एग्जाम ले लेंगे, फिर भी मैं आपको तीन बार रिवीजन करा दूंगा इन सारे सब्जेक्ट का, जो सब्जेक्ट मैं शुरू से बोलते आ रहा हूँ आप सभी को, ये शुरू से मैं पढ़ाते आ रहा हूँ, ठीक है। तो घबराना नहीं है, मेरे साथ अगर जो जुड़े हुए हैं, विश्वास है मेरे पर, तो आप कंटिन्यू जुड़े रहिएगा। आप अपने से पढ़िए, मैं पढ़ाऊँगा वही चीज़ों को दोबारा मैं पढ़ाऊँगा, आपकी रिवीजन बहुत तगड़ी होगी, चीज़ें बहुत बेहतर होगा, एग्जाम में आपको खुद समझ आएगा। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।